पाली जिले के राइपूर ग्राम में नेसलन हाईव 162 ब्यावर पिंड़ोडा फॉर लाइन पुलिया के पास बनी सर्विस रोड लाइन की खस्ता हाल हालत से रागीर वानचालक सहीद आसपास के दुकानदार भी परिसानिय जहल रहे हैं लेकिन एनेच एयाई के जिम्मेदारों की अंदेकी की वह से कभी भी कोई भी बड़ा हासा गटित हो सकता है दरसल राइपूर में नेसनल हाईवे 162 ब्यावर पिंड़डा फॉर लाइन के पास बनी सर्विस रोड लाइन कहीं जगों से डामर तूट चुका और गेरा गड़ा बना होने की वह से किस कदर रोड की कस्ताल हालत है ऐसे में इस सर्विस रोड लाइन सड़क से गुजरने लेकिन NGI की जिम्मेदारों की अंदेखी की वह से कभी भी कोई भी बड़ा हासा गटित हो सकता है दरसल इस सर्विस रोड लाइन सड़क में कई जगों पर डामर तूटने से और गेरा गड़ा पड़ा होने की वह से उसमें हुआ जल भरा फेले कीचड की वह से आम रहागी सही वहां चालकों को इसका खामयजा भुगतना पड़ रहा है यह सड़क पूर में भी कई बार सतिगरस हो चुकी है लेकिन इस सड़क के बार बार सतिगरस होने के बावजूद भी NHAI के द्वारा इस सड़क की मरमत को लेकर पुकता किसी तरह की कोई वेवस्ता नहीं की ज ज़्यादा कस्ताल हलात हो गए हैं और कीचड इस सड़क पर अपना पाउं पसार सुका है और जगे जगे पड़े गड़ों की वह से कभी भी कोई भी बड़ा हासा गटित हो सकता है सबसे ज़्यादा परिसानी दूपय वहां चालकों को जेलनी पड़ रहे हैं इसके लेकिन एनेच एयाई के जिम्मेदार किस कदर पूरी तरह से अंद्र की बरत रहे हैं ये सड़क की हालात भी बया कर रहे हैं राइपूर में जो हाईवे के पास सर्विस रोड बढ़ी हुई उसके क्या हालात है सर मैं आपको बता दूँ के राइपूर के हाईवे के पास सर्विस लेन है जिसमें गेरे गड़े बने हुए और खड़ों में पानी बढ़ा हुआ है और दो दिन से लगातार हुई चहतर में बारिस के कारण सर्विस लेन पर इतना गड़े बने हुए और इसमें पानी बढ़ा है और रात के समय और निकलने में वान चालकों को इतनी प्रेशान हो रही है कई बार हमने लेंटी के कंपनी वालों को बता रखा है अगर आज तक लेंटी कंपनी ने ना सुनवें किये नाब आज और खड़क के इतने खाब हालत है कि रात के समय वान चालक नहीं निकल सकता है झालकों के समय प्रेशाई झालकों के समय प्रेशा है झाल झाल